लोगों में नहीं उनके पैसों में इंट्रेस्ट हर बात पर मैं केस छुख देता हूँ एक बार गांधी नगर में चिकन शॉप से स्मेल आ रही थी उसे स्मेल से मेरा खून जल गया ऐसा केस करके मैंने 25 अधार पिश लिए बचपन में फेल हो गया था माबाप ने मुझे मारा था इस बात पर केस करके उनसे भी मैंने पैसे वसुल गया पाजू वाले घर की शैड़ो मेरे घर पर पड़ी थी तो उस पर केस बना कर लाख रुपए उनसे भी निकल वा लिए डियल वर्ड में भी इस तरह का एक अजीब वक्ति है जिसके पास कोड में सबसे ज़्याद केस करने का गिनीस वर्ल रिकॉर्ड है हालाग इस पर एक अजीब बात ये भी है कि इसने गिनीस वर्ल रिकॉर्ड देने वाली इस अंसा पर भी मुकदमा कर दिया था क्योंकि उससे बिना इजाद लिये किसी किताब पर उसकी पर्सनल लाइफ की बारे में लिखा गया था कौन ही हैं ये लोग कहां से आते ही इस वक्ति ने अपने जिंदगी में करी 26 सों से ज्यादा केस कर रखे हैं जिन में से वह कई जीता भी है इन्होंने अपने दोस्ते रिस्तिजारों, मंगेदर, पुलिस, जज़, सलिब्रिटीज और फेमस कंपनीज के खिलाफ भी मुकदमा किया है आपको क्या लगता है? ऐसे वक्ति की जिंदगी का पहला मुकदमा किस वक्ति पर हुआ होगा? इसनी अपनी जिंदगी के पहला मुकदमा अपनी मापर ही कर दिया था यह मुकदमा इसनी अपनी मापर इसलिए किया था क्योंकि उसकी माँ ने उसका पालन पुसर्ण अच्छे से नहीं किया था और तो और वह यह केस जीत भी गया उसे 20,000 डॉलर का मुगाफ़जा भी मिला इसके नाम से अलग-अलग कोड में अलग-अलग लोगों और कमपनीज के खिलाब केस दर्च किया हुआ है इतना सब करने के बाद इने करीब 8,000 डॉलर का मुगाफ़जा मिल चुका है इतना सब होने के बाद भी ये बंदर रुका नहीं एक टीवी शो में इसे बुलाये गया जहां उससे एक सवाल किया गया ये क्या वज़ा है कितनी शौरत होने के बावजूद भी आप अकेले जिन्दी गुजार रहे हैं इसके बाद जौनाथन हसे और वहाँ से शो छोड़ कर चले गए और फिर होना क्या था उन्होंने इस टीवी शैनल के शो के खिलाफ भी एक मुकदमत दर्ज कर दिया क्योंकि उस दिन शो में उनकी बेसेती की गई थी वीडियो का नॉलेज़ पर लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और जादा जादा शेयर करना थैंक यू